दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study YouTube channel पे। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी को Online Adda For Study channel के माध्यम से दी जाती है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के बारे में, साथ ही हम बात करने वाले हैं नई LT GRADE शिक्षक भर्ती को लेकर। इसके अलावा उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के विवाद के खत्म होने के बारे में, साथ ही अगर बात की जाए सुप्रीम कोर्ट, माफ कीजिए कोर्ट के ऑर्डर को लेकर, इसके अलावा क्या-क्या फैसला देखने के लिए मिल रहा है कोर्ट के माध्यम से उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती को लेकर छह हजार आठ सौ उन्नीस हजार सीटों के बारे में डिटेल में हम बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। आगे बढ़ने से पहले हम बात करने वाले हैं BIHAR D.EL.ED की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की है। ये आपको स्टडी गाइड देखने के लिए मिलती है, जो कि 18 जनवरी 2023 के नोटिफिकेशन को ध्यान में रखकर बनाई गई है। 3000 से ज़्यादा क्वेश्चन, इसके अलावा 2 सॉल्व पेपर इस बुक में आपको मिलते हैं BIHAR D.EL.ED में पूछे गए सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, साथ ही इसके अलावा मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन भी। ये स्टडी गाइड आप सभी के लिए सबसे बेस्ट है अगर आप BIHAR D.EL.ED exam क्रैक करना चाहते हैं तो, क्योंकि इसमें सभी तथ्यों को और सभी पॉइंट को ध्यान रखा गया है जो कि आपकी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। इसमें आपको थ्योरी के साथ साथ मिलते हैं परीक्षा में आने वाले मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। सभी क्वेश्चन की उत्तरमाला के साथ साथ आप सभी को मिलते हैं व्याख्यात्मक उत्तर, जिससे कि आपके क्वेश्चन गलत ना हो। BIHAR D.EL.ED की स्टडी गाइड के साथ चक्षु प्रकाशन का आता है BIHAR D.EL.ED का प्रैक्टिस सेट, इसको भी आप यहां से परचेस कर सकते हैं। इन दोनों के लिंक मैंने आपको वीडियो की DESCRIPTION में दे दिए हैं। Amazon या FLIPKART से या फिर अपने नज़दीकी स्टोर से जाकर भी आप ले सकते हैं, लिंक वीडियो की DESCRIPTION में है। शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट के बारे में। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के चलते ही नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन आज तक जारी नहीं हुआ। पिछले 4 या 5 सालों से अभ्यर्थी लगातार नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन उसके ना आ पाने की वजह कहीं ना कहीं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती से होकर जाता है, क्योंकि उनहत्तर हज़ार को लेकर सरकार हमेशा ये गाती है कि उनहत्तर हज़ार का मामला लटका है, जिसके चलते नई भर्ती हम नहीं दे रहे हैं। जब पुराने सतीश द्विवेदी थे वो भी यही कहते थे, संदीप सिंह आए तो उनके माध्यम से भी ऐसा बयान कल परसों ही दिया गया है विधानसभा के अंदर। तो यहाँ से एक बात तो साफ हो जाती है कि अगर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती क्लियर हो जाए तो बहुत सारा फायदा देखने के लिए मिलेगा। पहला तो ऐसे अभ्यर्थी जो उनहत्तर हज़ार से प्रभावित हैं, कम से कम वो इस बात से डाइवर्ट होकर नई भर्ती की तरफ जाएंगे, क्योंकि जब तक उनहत्तर हज़ार लटकी रहेगी मुद्दे खत्म नहीं होंगे, चाहे वो एनओसी का हो, उत्तर कुंजी का हो, 6800 का हो, या फिर इसके अलावा कोई और मामला आरक्षण से संबंधित। सेम दूसरी तरफ अगर बात की जाए नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के बारे में, तो अभ्यर्थी यहाँ पर टारगेट नहीं कर पाए नई प्राइमरी को लेकर, क्योंकि सरकार उनहत्तर हज़ार को लेकर बैठ जाती है। अब अगर बात की जाए उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के ऑर्डर के बारे में, जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर आरक्षण घोटाले को लेकर छात्रों के माध्यम से कोर्ट में याचिका दाखिल की गई थी, जब यहाँ से चयन सूची जारी हुई थी। जब यहाँ पे चयन सूची जारी की गई थी तो उस समय पर बहुत सारे अभ्यर्थियों ने कहा था कि यहाँ पे आरक्षण को सही तरीके से लागू नहीं किया गया है और बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जो कि इस भर्ती में चयनित होने चाहिए थे, लेकिन उनको बाहर कर दिया गया। कोर्ट के ऑर्डर को अगर हम समझें तो उन्होंने इस बात पे ध्यान दिया और मामले की सुनवाई लगातार जारी रखी, लेकिन काफ़ी लंबे समय के तक सुनवाई कर देने के बाद में कोर्ट के माध्यम से ऑर्डर को रिजर्व किया गया और आज वो दिन आ चुका है तेरह मार्च 2023, जब कोर्ट के माध्यम से अपना अंतिम ऑर्डर सुनाया जाएगा सिंगल बेंच के माध्यम से। हालांकि अभी सिंगल बेंच में है, बाद में मामला डबल बेंच या सुप्रीम कोर्ट जा सकता है, लेकिन सरकार की मंशा यही रहती है कि अगर उनके पक्ष में ऑर्डर आ जाए तो वो जल्द से जल्द इस भर्ती को पूरा कर भी सकते हैं। अब ऑर्डर क्या होगा, यही सबसे बड़ा सवाल है। तो देखो, यहाँ पर दो से तीन चीज़ें आपको समझने की आवश्यकता है। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में जो आरक्षण वर्ग से आरक्षण वर्ग से संबंधित अभ्यर्थी हैं, उनका कहना है कि इस भर्ती के अंदर उन्नीस हज़ार सीटों का घोटाला हुआ है और उनको उन्नीस हज़ार सीटें मिलनी चाहिए। सरकार ने माना कि 6,800 सीटों का घोटाला हुआ है और ये जो पूरे तरीके से माना गया वो राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की रिपोर्ट के आधार पर मान लिया गया था। जब सरकार ने 6,800 को चुनाव के समय मंजूरी दी, उसी समय 17,000 नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर भी बात की गई थी। आगे हम बात करने वाले इस मुद्दे पर नई प्राइमरी को लेकर। तो जब 6,800 की सरकार ने स्वीकार कर लिया, फिर बाद में क्या हुआ कि मामला कोर्ट में था, 19,000 सीटों को लेकर फिर से कहीं ना कहीं कोर्ट में गया तो कोर्ट के अंदर सवाल किया गया कि आप उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर नए पदों को नहीं जोड़ सकते हैं। अब इसी जब नए पदों को जोड़े जाने की बात की गई थी तो यहाँ पे 6,800 को नियुक्ति का जो प्रोसेस है वहीं का वहीं बंद हो गया, क्योंकि पद बढ़ाए जाने को लेकर कोर्ट ने मना कर दिया था। अब कोर्ट के माध्यम से क्या किया जाएगा, क्या वो 6,800 को पदों को जोड़ेंगे? अगर वो मानते हैं कि 6,800 का ही घोटाला हुआ है तो हो सकता है कि 6,800 को नियुक्ति दी जाए, लेकिन कैसे दी जाएगी? क्या उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर पद जुड़ेंगे? पहला। दूसरा, क्या यहाँ से जो चयनित है वो बाहर किए जाएंगे? उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की जो मूल चयन सूची जारी की गई थी क्या उसको रद्द किया जाएगा और जो कहीं ना कहीं गलत तरीके से चयनित हुए हैं उनको बाहर किया जाएगा? अगर ऐसा किया जाता है तो दो साल से जो नौकरी कर रहे हैं उनको एक बड़ा झटका देखने के लिए मिलेगा। हालांकि अभी इसके बारे में कुछ कह पाना संभव नहीं होगा, क्योंकि आप जानते हैं कि छः हज़ार आठ सौ उन्नीस हज़ार सीटों का जो मामला है ये काफ़ी पेचीदा है। अगर कोर्ट इस बात को स्वीकार कर लेती कि उन्नीस हज़ार सीटों का घोटाला हुआ है तो उन्नीस हज़ार पद जोड़ना कहीं ना कहीं नए छात्रों के साथ भी नुकसानदायक होगा। तो यहाँ पे एक सबसे बड़ा रीज़न ये हो सकता है कि सरकार को निर्देशित किया जाए कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर जो विसंगति हुई है उसको दूर किया जाए। विसंगति में क्या हुआ होगा कि जो गलत चयनित हो गए उनको यहाँ से या तो बाहर निकाला जाए और नए अभ्यर्थियों को लाया जाए। अगर ऐसा नहीं होता है तो यहाँ से दो नुकसान होंगे कि गलत तरीके जो चयनित हुए थे वो तो नौकरी करते ही रहेंगे, नए छात्रों को नौकरी मिल जाएगी, लेकिन जो नए अभ्यर्थी आने वाले बीएड और बीटीसी करके उनके लिए एक पदों की संख्या बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी, क्योंकि उन्नीस हज़ार थोड़े पद नहीं होते हैं। अगर सरकार ने घोटाला किया तो उसको सही भी कर सकती है, है ना। तो यहाँ पे बहुत सारे ऐसे आप सभी के सामने जो क्वेश्चन है वो खड़े होंगे इस ऑर्डर के अंदर। ये ऑर्डर बहुत ज़्यादा पेचीदा देखने के लिए मिलेगा, क्योंकि कोर्ट पहले से ही पद बढ़ाने के पक्ष में नहीं थी, तो वो 6800 को तो नियुक्ति देने के लिए उस समय मंजूर नहीं थे। अब अगर वो मान लेते हैं कि भाई उन्नीस हज़ार का घोटाला हुआ है तो उन्नीस हज़ार को नियुक्ति कैसे मिलेगी, ये एक सबसे बड़ा सवाल है। पद जोड़ना शायद ही मुश्किल होगा उन्नीस हज़ार, हो सकता है कि सरकार कहीं ना कहीं चयन सूची की तरफ जाए, लेकिन अभी बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं कुछ कहना नहीं चाहूँगा अपनी तरफ से, क्योंकि कोर्ट कुछ ही घंटों के अंदर अपना ऑर्डर देने वाली है। तो इस मुद्दे पे हम यही कहेंगे कि इसमें बहुत सारे ऐसे पेच देखने के लिए मिलेंगे, चाहे वो चयनितों को बाहर करना हो, पदों को जोड़ना हो, या फिर इसके अलावा कोई और रास्ता जो कि कोर्ट आज दे सकती है। जो भी अपडेट रहेगी सबसे पहले आपको इस चैनल के माध्यम से दे दी जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। बात कर लेते हैं नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर। उत्तर प्रदेश में नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के बारे में, जैसा कि आप जानते हैं कि चार साल से अभ्यर्थी इंतजार कर रहे हैं और नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी नहीं हो पा रहा है। ऐसे में उनहत्तर हज़ार खत्म होती है तो नई प्राइमरी निश्चित तौर पर आप सभी को देखने के लिए मिलेगी। इसी के बीच लिखा हुआ है, अगर बात की जाए पाँच साल से भटक रहे हैं बीएड और बीटीसी डीएलएड के अभ्यर्थी, राजकीय माध्यमिक और परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में पाँच साल से भर्ती देखने के लिए नहीं मिली है। प्रदेश की अगर बात की जाए हर साल डेढ़ लाख से ज़्यादा अभ्यर्थी बीएड की पढ़ाई करते हैं। बीएड करने के अगर बात करें उनका एकमात्र लक्ष्य देखने के लिए मिलता है यहाँ पे आप सभी के सामने, क्योंकि बीटीसी डीएलएड करने के बाद अभ्यर्थी राजकीय माध्यमिक विद्यालय, इसके अलावा परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों के अंदर बैठ सकते हैं। यहाँ बीएड वालों की बात की जा रही है, राजकीय माध्यमिक विद्यालय समझते हैं LT GRADE शिक्षक भर्ती जहाँ से निकाली जाती है, उसी को लेकर यहाँ पे लिखा हुआ है कि बीएड करने से अभ्यर्थी LT GRADE शिक्षक भर्ती, टीजीटी पीजीटी और इसके अलावा आप सभी यहाँ पे प्राइमरी शिक्षक भर्ती के अंदर बैठते हैं। लेकिन अगर बात की राजकीय विद्यालयों में सहायक अध्यापक यानी कि LT GRADE शिक्षकों के पदों के लिए शिक्षक भर्ती 2018 में निकाली गई थी। 2018 के बाद से कोई भी LT GRADE शिक्षक भर्ती देखने के लिए नहीं मिली है। पिछले पाँच वर्षों के दौरान तकरीबन साढ़े सात लाख बीएड अभ्यर्थियों ने अपनी जो पढ़ाई है वो पूरी कर ली है। डिग्री पूरी हो जाने के बावजूद भी भटकते हुए दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे नई भर्ती का विज्ञापन अभी तक जारी नहीं हो रहा है। पिछले अगर बात की जाए पाँच पाँच सालों से नई प्राइमरी और LT GRADE शिक्षक भर्ती को लेकर समय समय पर रिक्त पदों का डाटा मांगा जाता है, अध्याचन मांगे जाते हैं, लेकिन दोनों भर्तियां नहीं आ पाई हैं। एक के अंदर योग्यता का विवाद है तो दूसरे के अंदर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का। उम्मीद है कि दोनों जल्द खत्म होंगे और भर्ती का रास्ता साफ होगा। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.